नवस्कार दोस्तों गारगी क्लासेश पर आपका स्वागत है डेट आज की 13 एक्टूबर 2021 और देख लेते हैं एंडियन एक्स्प्रेस की इंपर्टन न्यूज, एक्स्प्लें पेज से इंपर्टन आर्टिकल्स, वर्ल्ड पेज और एक्वानॉमी पेज और स्पोर्ट्स पे से है जो National Human Rights Commission है NHRC तो उसकी एक आप देख सकते हो 28th Foundation Day को हमारे Prime Minister address कर रहे थे तो उनका ये कहना था कि selective outrage और rights का violation ये country को hurt करता है that means कुछ चीजों को highlight करते हुए कुछ लोग propaganda को fix करते हुए objection create करता है जिसकी वज़े से बहुत ज़्यादा माहुल बिगड़ जाता है समाज में और उसकी वज़े से country को एक threat create हो जाता है तो इस पॉइंट ऑफ यसी address चल रहा था human rights को लेकर इनको ठीक है तो आपके लिए जो टास्क है वो सिंपल सी यह है कि National Human Rights Commission NHRC के बारे में आप एक बार पढ़ोगे और SSRC के बारे में पूरा एक बार डीटेल में पढ़ लेना लक्षमी कांसर रिवाइज कर लेना ठीक है और establish हुआ था आज जिसे 28 डे मतलब कल गया तो बारा आक्टूबर को यह establish हुआ था ओके तो आप यह जरूर देखोगे एने चारसी के बारे में इसके आगे जम्मू कश्मीर से रिलेटेट एक चोट एक न्यूज है चोटी न्यूज है वैसे तो पर important न्यूज है कैसे कि अब भी आपको पता है कि जो minorities हैं कश्मीर में उन पर attack किये गए थे सिक कम्यूनिटी के लोगों पर भी कश्मीरी पंडितों पर भी इन पर attack हुआ जिसकी वज़े से लगब 7-8 जनों की death हुई है previous अगर देखा जाये तो तो इस case में क्या है कि जो migrants हैं एक बिहार के भी एक individual थे जो street vendor थे ठेला लगाया करते थे उनकी death हुई थी तो इस वज़े से जो migrants हैं वो वहां से अपनी जगह चोड़ करके अपने घरों में वापिस जा रहा है तो जम्मू कश्मीर administration की तरफ से हैं जो deputy commissioner है कश्मीर के उन्होंने ये कहा है 10 district के अलग-अलग जो भी officers हैं उनको कि आप लोग migrants को जाने नहीं दोगे उनको आप confidence दिलाओ कि कश्मीर में security अच्छी खासी maintained है और अगर वो आप कह सकते हो कि जो भी government officials उन migrants को अपने घरों में जाने से return मतलब कश्मीर को खाली करने से रोकने में successful नहीं हो पाए तो उस case में उनके खिलाफ service rules से deal की जाएगी मतलब यह हो गया कि या तो उनको काम ही करना है नहीं फिर action face करने पड़ेंगे ठीक है न तो यह एक छोटी सी news थी कि कई बार ऐसे pressure वाली situation भी आती है कि जब आप एक officer rank में रहते हो उसी के लिए आप preparation कर रहे हो और उस case में ऐसी situation में आपके उपर मुद्दा आ जाए तो आप कैसे handle करोगे ठीक है उपर से दबाव आ रहा है कि काम करो किसी को वहां से कश्मीर छोड़ के जाने मत दो और द ठीक है राजस्तान हाई कोट के चीफ जस्टिस के तौर पे अभी अकिल कुरेशी जी ने sworn in किया मतलब शपत ली है ठीक है और शपत दिलाता कौन है गवर्नर दिलाते है हाई कोट के जब भी कोई चीफ जस्टिस के appointment होती है उनको ठीक है ना आगे चलते हैं एक न्यूज य रहेगी यूएस के जो नेवल कमांडर है उन्होंने इंडिया नेवी चीफ के साथ बातचीत की है तो आपको पता ही है इंडिया और यूएस की बीच में एक नेवी एकसराइज होती है ताट इस मालाबार एकसराइज और उसमें कॉड कंट्री सारे participate करते हैं इंडिया यू पारे में अच्छे से पढ़ोगे और एक मालाबार एकसराइज को आप रिवाइज करोगे जरूर से ठीक है इसके अलावा जो अगली नियूज है डाट इस कैबिनिट कमिटी अपरूज सबसीडी रेट फॉर फर्टिलाइजर कैबिनिट कमिटी और एकॉनमिक अफेर जिसक पेज नमबर सिक्स पे हम देखेंगे जी ट्वंटी समिट से रेलेटेड की अफगानिस्तान मुद्दे पर प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मुदी ने क्या बात कही है दूसरा हम देखेंगे खरे अब भी आप देखो की हायर एजुकेशन सेक्रेटरी फॉर्मर आई हायर एटायर्मेंट हो चुका है आई एस ऑफिसर ठीक है अमित खरे उनको अभी प्राइम मिनिस्टर के एडवाइजर के तौर पे आपॉइंट किया गया है ओके इसके आगे पेज नमबर सेवन पे बहुत ही इंपॉर्टेंट जज्मेंट देखेंगे कि बंबे हाई कोट बंब की थी तो उस कोटा वाले डिसिजन को स्ट्रक डाउन कर दिया है हाई कोट ने क्या कहके वो मुद्दा पूरा जानेंगे बहुत ही अच्छा वर्डिक्ट है यह क्योंकि है रियालिटी है कि आप जब एक्सपर्टाइज की डिमांड करो और वहां पर रिजिशन कर दो तो उ एक है लेगो जो की डैनिश कंपनी है टॉइ प्रोडेक्शन कंपनी है उन्होंने क्या डिसिजन लिया है जेंडर बायस को सेटल करने के लिए और तीसरा हम देखेंगे कि गवर्मेंट अपनी तरफ से फॉरेस्ट को रेडिफाइन करने की बाते कर रही है अब क्या कंसंस है क्या मुद्धा है वो पूरा डिटेल में हम जान लेंगे इसके अलावा एकॉनॉमी पेज पे एक तो देखेंगे कि पावर मिनिस्ट्री ने ये जितने भी पावर प्रोड्यूजिंग जनरेशन कंपनीज हैं जिनके पास में कोल की कमी की वज़े से सप्लाइ प्रॉपर नह है भारत पे सेंट्रम भारत पे इनको क्या है स्मॉल फाइनस बैंक का लाइसेंस मिल चुका है अर्बियाई के दौरा अब देखो बात ऐसी है स्मॉल फाइनस बैंक क्या होते हैं क्या कंडिशन्स होती है इनकी काम करने की इनके बारे में आप एक बार जरूर पढ़ोगे अ मोनेटरी पॉलिसी से इन से ठीक है ना तो स्मॉल फाइनेंस बैंक के बारे में एक बार पूरी डिटेल गेन करोगी यूपीस सी पॉइंट ऑफ यू से इसके अलावा आई एमफ ने देखो इंडिया की जो ग्रोथ रेट उसके लिए फॉरकास्ट दी है कि 2021 मतलब 2021 का जो साल ह इसमें तो 9.5% से इंडियन एकोनोमी ग्रोग करेगी और 2022 में 8.5% से इंडियन एकोनोमी ग्रोग करेगी ये बात बोली है इंटरनेशनल मोनेटरी फंड के द्वारा बोली गई है इसके अलावा वर्ल्ड पेस पे और जो स्पोर्स पेस पे उस पे नजरोड डालेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्स्प्लेंट पेज से डीटेल में डिसकुशन फर्स्ट एक्स्प्लेंट पेज पे इज ऑफ डोइंग रैंकिंग को लेकर के जो कॉंट्रावर्सी चल रही है उससे रिलेटेड बात है देख अभी ट्यूजडे की बात है जो आई-म-फ की एक इस रैंकिंग को लेकर के जो डेटा के साथ मैनिपिलेशन किया गया है उसमें तो आई-म-फ के जितने भी स्टाफ मेंबर्स थे उन्होंने क्रिस्टलीना जोर्जीवा को सपोर्ट किया है कि इनमें हमें पूरा कॉंफिडेंस है इन्होंने कुछ गरबड नहीं की होगी तो कि उस टाइम पर वर्ल्ल बैंक ग्रूप के उस टाइम चीफ एक्जेगेटिव हुआ करते थे जिम यॉंग किम उन्होंने रिजाइन कर दिया और आप देखोगे इनको एक तरीके से इंटरिम चीफ एक्जेगेटिव के तोर पर पॉइंट किया गया था शुरुआत में फि सारे इकोनोमिस्ट हैं या आप कह सकते हो जो भी इन्वेस्टर्स हैं इस आफ डूइंग बिजनिस रैंकिंग को एक बार ध्यान में रखते हुए और इन्वेस्टमेंट को डिरेक्ट करते हैं अलग अलग एकोनोमीज में ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हो सून रॉमर त उन्होंने एक आईडिया दिया था कि किस तरीके से किसी भी इकोनोमी के बारे में अगर आपको नॉलेज है और उस एकोनोमी के बारे में नॉलेज के बेसिस पर आप इन्वेस्ट करते हो तो कैसे हम लॉंग टर्म में कह सकते हैं कि हम प्रोग्रेस एंशॉर कर सकते हैं तो इनी चीजों को लेकर के ease of doing business को promote करना और फिर बाद में Romer को Nobel Prize भी मिल जाता है economics से related कि long term growth कैसे ensure की जा सकती है किसी भी economy में पर फिर बाद में controversy अभी जो latest आई है वो ये कि साथी अरब चाइना और UAE अजरवेजान इनकी ranking के साथ में छेड़ चाड़ की गई है मतलब data के साथ चेड़ चाड़ करके और इनकी ranking को improve करने की allegations लगाए गए फिर इसके बाद में एक independent investigation करवाई जाती है world bank के दौरा ही और ये main effort किया गया था wilmer hale एक law firm है उसके दौरा ठीक है जिसके दौरा investigation किया गया और उसमें ये पता पड़ा कि China की ranking को improve करने के लिए China ने अपनी इन दोनों के बाद में सबसे ज़्यादा जो contribution हो चाइना का ही है तो चाइना की पकड़ अच्छी खासी है world bank में तो इस वज़ए से जौर्जीवा पे दबाओ बनाया गया था कि China की ranking को improve किया जाए पर फिर बाद में जब investigation की गई तो थोड़ा सा ही आया कि हम mismanagement तो बहु की जा सके ठीक है ना चाइना के लिए तो कहीं ना कहीं फिर भी मिल गया था मुद्दा क्योंकि एक तो third largest shareholder है चाइना इसमें world bank में ये चीज़ तो हमने देखी लिए first तो USA second Japan third China इसके अलावा साओधी अरब UAE और अजरबेजान इनकी ranking से related कोई इतना investigation में outcome नहीं मिला था ये जो investigation agency ती जिसका नाम है विल्मर हिल अब आप देखो कि ease of doing ranking matter क्यों करती है इसका हमें पता है ना कि इसको देख करके लोग invest करते हैं अलाग अलाग कंट्रीज के अंदर ठीक है और world bank का ease of doing business ये जो metric है ये आपने आप में international investors के लिए important होई गया ये मैं बताई चुका फिर बात आजाती है कि reliable कितनी है ये ranking देखो reliability को लेकर के अभी तो controversy जो आई है वो तो है ही कि जी data manipulate किया जाता है और उसके पहले भी बहुत सारे ऐसे gaps हैं जिनको highlight किया जा चुका है जैसे इंडिया में ease of doing business ranking अगर दी जा रही है इंडिया को तो आप देखो किवल दो cities है Metro cities Mumbai और दिल्ली इन ही से related data pick किया जाता है और इसी के basis पे ranking decide हो जाती है इंडिया की तो क्या ही आप इंडिया के पूरे scenario को show कर पा रहे हो अपने आप में partial है की नहीं दूसरी तरफ इंडिया ही नहीं चाइना में भी Beijing और Shanghai ये दो बड़ी cities है इनके performance के basis पे चाइना को ranking मिल जाती है तो ये तो हो गया कि आप cherry picking कर रहे हो कि कोई भी country अपनी performance को improve कराने के लिए दो-दो countries की दो-दो cities है उनकी उनकी performance increase अगर कर लेंगे तो इसका मतलब तो ये हो गया कि वो पूरा country performance सा करने लग गया जी बिलकुल भी नहीं फिर देको बात ये है कि ranking methodology को हम improve कैसे कर स सकते हैं तो ऐसे में September 1 की बात है अभी recently World Bank ने already बहुत सारी ऐसी issues या फिर ऐसे suggestions जो की World Bank के पास में आये हुए हैं उनको publish किया कि वाकई में ease of doing business ranking को improve हम कैसे कर सकते हैं अब वो ranking में improvement की क्या गुंजाई से हैं वो देखते हैं तो ease of doing business methodology को improve करने के तरीके कुछ key recommendations है सबसे पहला तो कि जो methodological shift है उसको capture करने की ज़रुत है that means कि अभी जो हमने देखा ना कि केवल दो cities के उपर आपने focus किया और उसके basis में आपने पूरे country को analyze कर दिया और उसके इसाब से उसको आपके ने ranking दे दी तो proper data collection होना चाहिए methodological variation या methodological जो भी कमिया है उनको correct करना जरूरी है ठीक ना इसमें आप देख सकते हो actual sample है वो collect होने चाहिए कि वाकई में कि doing business easy हो भी पा रही है या नहीं या फिर केवल दो cities में improve हो पा रही है जिनका वो sample आप collect कर रहे हो दूसरा government का जो function है उसको बिलकुल भी ignore मत करो कम से कम उन activities में जिनको हम बोलते है public good essential public goods में government कितना क्या contribute करती है और साथ में private sector को कितना promotion मिल रहा है इसके लावा आप देख सकते हो कि private sector companies कहीं पर अपनी form लगा रही है तो वहाँ पर transport, communication, infrastructure और साथ में वहाँ के country की जो skilled workforce है law and order है इनको भी consider करना चाहिए ease of doing business की ranking अगर आप किसी country को देते हो that means कि government की functioning क्या है public goods provide करने में और वो भी किसको private sector को क्योंकि transportation, communication, infrastructure ये अगर अच्छा होगा तभी तो private sector भी growth कर पाएगा दो suggestion हो गए तीस्ता ease of doing business जो है वो diverse array of indicators को cover करता है ठीक है पर वहाँ पर जो meaning अगर मतलब निकालने की कोशिश करेंगे ना तो vagueness आएगी clarity बिलकुल भी नहीं है और एक चीज़ निकल के आती है वो क्या कि कि किसी भी indicator में आपके पास में clarity नहीं है तो उसको आप थोड़ा सा के वाल idea ले लो पर सवाल ही आता है कि जब aggregate किया जाता ना पूरे अलग-अलग parameters को जिनके basis पर ease of doing business आप categorize करते हो रैंकिंग देते हो तो overall sense के अंदर उनका कोई मतलब नहीं बनता जैसे optimal policy अब ये optimal policy आप क्या बोलोगे उसको clear define करना जरूरी है ठीक है ना optimal tax rate किसको optimal tax rate बोलोगे मतलब ज चाहिए वहां पर arbitrariness नहीं होनी चाहिए कि हां मनमानी अपने कर ली और अपने हिसाब से define कर रहे हो कोई भी time आ रही है उनके clear cut definition होनी चाहिए फिर next suggestion आता है कि countries को आप ranking देते हो कि tax rate क्या चल रही है यहां पर जो suggestion है वो ये कि एक बार आप societal standpoint आफिस से देखो ना कि क्यो tax rate किसी country में जादा है क्यों tax rate कहीं पे कम है क्योंकि जैसे इंडिया की बात करे हमारे यहां पर redistribution बहुत जादा करने को होता है तो इस case में अगर taxation अगर government जादा करती है तो इसका मतलब क्या हो गया कि जिनके पास में wealth concentration है जादा तो उन लोगों से पैसा लेकर के tax के तोर और जो गरीब हो उनकी welfare के लिए काम करेगी सरकार ठीक है यह prelims में question भी था कि अगर wealth concentration हो जाती है तो इंडियन constitution के हिसाब से किस चीज का violation होगा तो answer था DPSP डिरेक्टर प्रिंसिपल अब स्टेट पॉलिसी जिसके अंदर welfare की बात भी होती है और एक social harmony promote करने की बात भी करत हैं ठीक है तो उस point office अगर देखा जाए ना तो tax rate अगर कोई पर किसी country में ज़्यादा है या कम है उसको आप ज़्यादा consider मत करो यह देखो कि society के लिए कितना beneficial हो रहा है यह कि यह recommendation भी आई हुई है next recommendation क्या है कि कुछ ऐसे indicators जिनको आपने use कर रहा है उने indicators को eliminate कर दो जैसे कि minority shareholders की protection या insolvency कितनी जल्दी resolve हो रही है कोई भी अगर loan लेने के बाद में return नहीं कर पा रहा है तो इन चीजों को आप हटा दो क्योंकि यह reality बन चुके है minority shareholder को अगर protection नहीं मिलेगी तो वैसे ही काम अच्छे से नहीं होगा तो इसको बोला eliminate ही कर दो फिर next जो suggestion आता है वो यह कि जैसे government जो contract करती है उस indicator को और जादा relevant बनाओ जैसे PPP model की हम बात करते है न तो बोला इन चीजों पर भी हमें focus करने की जरूरत है मतलब world bank की ease of doing business मे focus करने की जरूरत है इसके अलावा employing workers की एक private sector में काम करने वाला individual या फिर आप कह सकते होगी जो भी employer है private sector का वो कितने लोगों को रुजगार दे रहा है उसको भी हमें improve करने की जरूरत है उसको restore करने की जरूरत है पहले हुआ करता था पर उसको अटा दिया बोला उसको ल यह मतलब कि आप किन किन एरियास पर focus कर रहे हो उनको आप बिल्कुल भी ढीला मत छोड़ो ऐसा नहीं कि आपने observation दिया तो एकदम peak time पे आकर कि observation ले लिया किसी भी city कार उसके हिसाब से उस country को ranking दे दी अरे वे पूरे साल की अगर आप observation करोगे तब जाकर की तो पता ली है अब सवाल है कि क्या यह पहली बार हुआ है ऐसी controversy नहीं 2011 में भी हो चुकी है 2004 से 7 की बीच में भी हो चुकी है ऐसे बार बार कुछ ना कुछ issues आते रहे हैं ठीक है ना आगे चलते हैं IMF और World Bank के बारे में एक बार अच्छे से पढ़ लेना ब्रेटन वोड किया है कि कैसे gender bias को tackle किया जा सकता है उसके लिए उन्होंने पहले तो एक कहते ना कि सर्वे करवाया और सर्वे को conduct करने में mainly जो group था जिसका नाम था जीना डेविस इंस्टिटूट तो ऐसे में पता पड़ा लगबग 7000 parents से मतलब एक सर्वे किया गया और जो की चाइना च सारे countries developed countries की category में आते हैं तो यहां पर क्या चीज क्लियर होती है कि माता पिता भी यह सोचते हैं कि लड़कों के लिए challenges जादा है लड़कियों के लिए कम है तो एक gender stereotype आती है कि मतलब लड़कियों को अभी तक भी developed countries में भी weaker consider किया जाता है तो ऐसे में शुरुआत कहां से हो कि हमारे toys में हम इस तरीके का creation लगाएंगे जिसकी वज़े से gender stereotype promote ना हो ठीक है ना तो आपसे अगर यह interview के question को tackle करने का तरीका है कि gender stereotype को कैसे correct कर सकते हैं या फिर जो problem है यह gender वाली कि भई हम लड़कियों को weaker समझें लड़के superior है या फिर लड़कों को आप adventure के लिए promote करत हो तो इसकी आप कैसे correct कर सकते हैं इसकी वज़े से बहुत सारे discrimination का सामना करना पड़ता है girls को तो इसके लिए क्या किया जाए बोले शुरुआत खिलोनों से की जा सकती है और खिलोनों से ही एक बच्चा छोटा बच्चा सी खेल केल करके और वहाँ पर उसकी एक orientation create हो जाती है है ना तो वही चीज है कि लड़कियों को किस तरीके से society में support दिया जाए उसमें support देने में देखो सबसे important role होता है parents का parents भी आप ही देखो कि developed countries में जब पूरे ये survey किया गया ना तो पता पड़ा कि बहुत ही जादा hitch रखते हैं दिमाग के अंदर कि हाँ लड़कियों के ये क्या काम होना चीज है लड़कों के लिए क्या काम होना चीज है जैसे यहाँ पर लगबग example देखो कि 82% लड़कियां ये मानती है मतलब लड़के और लड़कियों के अंदर भी क्या behavior है माता पिता को तो छोड़ो एक बार 74 boys का ये मानना है 70% boys का ये मानना है कि कुछ activities जो केवल लड़कियों के लिए है और बाकी बची हुई जो है वो सारी की सारी लड़कों के लिए तो यहाँ पर भी आप देखो कि activities में भी gender issue आ गया दूसरा 82% girls से ही पूछा गया ना कि आप ये बताओ football खेलने में कितना comfortable हो तो लड़कियों ने कहा कि that's okay to play football पर boys की अग difficult situation create की जाती है इसके अलावा program जो लड़कियों के लिए बनाये जाते हैं तो उसमें एक prejudice आता है prejudice का मतलबा पहले से ही कुछ चीजों का ब्रांतियों को अपने दिमाग में सोच करके फिर बाद में final out करते हो तो ऐसे में एक system को surrounding को creative बनाना interactive बनाना gender bias को खतम करके फिर अपरली हो सकता है और इसमें देखो सबसे important चीज क्या है कि जब तक society इस चीज को recognize नहीं करेगी ना कि वाकई में इस behavior का कितने ज्यादा रैपकेशन future में देखने को मिलते हैं तब तक हम बच्चों को कह सकता है ना कि push नहीं कर सकते हैं gender bias नेसको ignore करने के लिए हना तो यह पर main focus है तो लेगो जो company है इसने इस चीज को address करने के लिए दिमाग लगाया है कि क्यों ना toys को भी हम gender stereotype को promote ना करने के लिए तैयार करें ठीक है और एक campaign चला रखा campaign for commercial free childhood कि क्यों पैसे के चक्कर में नहीं सोच समझ करके हमें काम करने की जरुरत है ठीक है ना अब यह पर काम किया जा रहा है the girls मतलब हर तरीके से अब देखो international day of girls यह कब आता है 11 October को तब से प्रोग्राम शुरू किया ready for girls campaign इससे क्या होगा parents को और बच्चों को सिखाया जाएगा कि या उनकी जो behavioral variation है उनको एक तरीके से direction देना कि जी आप gender stereotype को छोड़ो ठीक है ना तो यह च वो भी एक gender stereotype को खतम करना चाते हैं ठीक ना तो आगे चलते हैं अभी नेक्स जो आर्टिकल है वो है कि government क्यों redefine करना चाती है forest को और क्या concerns है देखो last week की बात है जब ministry of environment forest and climate change ने एक proposal दिया है कि हम forest conservation act of 1980 को amend करेंगे और उसमें यह देखा जाएगा कि forest की जो definition चलती आ रह problem आती है तो ऐसे में अभी तो public domain में इसको release किया है जो भी अभी proposals है जो भी changes लाना चारी है government और 15 दिन के लिए public से opinion मांगे है feedback मांगे है ठीक है तो और उसके बाद में फिर parliament का जो session आएगा भी winter session उसमें इस bill को table किया जाएगा parliament में तो सबसे पहली चीज तो यह है कि act को amend क्यों किया जा रहा है यह तो आपको समझ में आए गया देखो 1980 का जो act है इसको 1988 से पहले एक बार amend किया था उसी time पर define कर दिया गया था कि forest किसको बोला जाएगा पर समश्या क्या आने लग गई समश्या तो क्या मतलब government के इसाब से जो point आ रहा है वो यह कि problem यह आने लग है कि जब से सुप्रीम कोट ने 1996 का एक वर्डिक्ट दिया है टी एन गोदा वरमन थिरु मुलपद वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया इसमें सुप्रीम कोट ने जो forest की definition उसको इतना expand कर दिया जिसकी वज़े से forest area में कोई भी activity करना possible ही नहीं है अगर उस forest area में किसी private individual या private group की property भी क्यों ना हो वहां पर अगर उसको forest area declare कर दिया तो इवन वो अपना मकान भी नहीं बना सकते इसके अलावा main जो problem है वो आ रही है ministry of railways को और ministry of road transport को क्योंकि वो कोई भी construction करना चारा है कोई भी project अगर continue करना चाहते हैं और कोई भी stretch अगर forest का clear करना है तो उनको developmental activities जो है उनको continue किया जा सके तो ये है main बहुत तो अब amendment क्या propose किया है वो देखते हैं इसमें आप देख सकते हो ministry नहीं जो proposal दिया है उनमें से पहला तो ये कि railway और road ministry ने जो भी land acquire कर रखी है 1980 में जब ये forest act आया था उसके पहले तो उनको अब छूट दी जाएगी कि वो अ environmental clearance लेने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी एक तो proposal ये है government के द्वारा वो बात अलगे कि feedback आ रहा है वो अलग होगा फिलाल तो एक तो ये government चाहती है दूसरा कि जो private forest act है या फिर आप कह सकते हो ऐसे areas जहां पर कुछ individuals की forest area के अंदर जमीने हैं तो उनको वो allow कर दे कि जी वहाँ पर अगर अगर अपनी कोई residential unit अगर वो बनाना चाहे तो बना सकते हैं क्यों क्योंकि 1996 का जो supreme court का verdict है उसने forest area में कोई भी construction activities को बिल्कुल बैन कर दिया तो government एक one time relaxation देना चाहती है individuals को कि हाँ जी आप अपनी जमीन का utilize कर सकते हो अगर कोई defense project है जो कि international borders के पास म वहाँ पर अगर forest area और उस forest area को clean करने की नौबत अगर आ रही है तो उसको थोड़ा सा छूट देने की बात की जा रही है government के दोरा जो यह proposal दिया है draft bill में इसके अलावा कोई ऐसा forest stretch जहाँ पर oil या natural gas का extraction किया जा सके तो वहाँ पर भी छूट दे दी जाए अब जैसे technology sophisticated way म में कह सकते हैं कि हां environmental clearance लेने की ज़रुत नहीं हो ministry ने अपनी तरफ से एक proposal यह दिया है कि कोई भी area जो की non forestry purposes के लिए अगर use करना हो तो उसके लिए आप कह सकते हो की एक तरीके से renewable car वो जो पूरा मुदा रहता है license के लिए कि एक बार आपने forest area को non forestry purposes के लिए use करना जाएगी एक यह government यह चाहती है तीसरा लास्ट जो प्रोपोजल है government का वो यह कि जो road और या railways के आसपास में strip transplantation होती है जैसे यह road है तो इधर पेड़ लगा दिये इधर पेड़ लगा दिये तो बोलो उसके लिए अब छूट दे दी जाएगी उसमें कोई mandatory या compulsion नहीं अब concerns क्या है यह तो हो गए suggestion अब देखते है concerns क्या है जो activist है opposition leaders है उनका यह कहना है कि इसकी वज़े से तो देखो आप जंगलों को corporatize कर दोगे वहाँ पर तो केवल private sector के लोग काम करकर के और जंगलों की पूरी band बजा देंगे बतलब उसको बिलकुल एक दम ही आप कह सकत हो जाएगा क्योंकि लगबख 4% जो forest area है उत्रा खंड का वो तो private forest area है तो ऐसे में तो कितने जंगलों का नुक्सान हो जाएगा इसी तरीके से communist party और मायोस्ट cpm की जो leader है उनका यह कहना है कि जो forest dwellers हैं ट्राइबल्स हैं जो जंगलों में रहती हैं उनके problem को कौन address करेगा environmentalist है उनका यह कहना है कि road और railways की अगर बात करें तो उनको जो भी 1980 से पहले road और railways ने land acquire कर रखिये वहाँ पर अगर कोई भी activities की जाती है तो वो तो detrimental हो जाएगा क्योंकि already human wildlife conflict होते रहते हैं चाए elephant हो चाए tigers हो चाए leopards हो यह कितने ज्यादा इनकी death होती रहती है तो य इसके अलावा environmentalist का ये भी कहना है कि one time exemption आप छूट जो दे रहे हो ना private residents को कि हाँ जी वो अपने घर बना सकते हैं तो ऐसे तो फिर बाद में वो fragments हो जाएंगे forest area टुकुडों में तूट जाएंगे एक continuity नहीं रहेगी तो wildlife की moment में problem आएगी जैसे कि अरावली mountains को काट कार करके real estate में बना दिया हरियाना के अंतरा भी recent जो एक मुद्धा highlight हुआ था तो बोले ही तो ecology के लिए harmful हो जाएगा तो proposal भी देखे हाम भी देखी वो भी देख लिए अब बात यह है कि environmental groups ने क्या note किया है क्या इसमें positivity यहां पर दिख रही है government के proposal से तो environmental lawyer है रित्विक दत् कि ministry of environment forest and climate change ने अपनी तरफ से कुछ अच्छे काम भी किया है जैसे कि अगर कोई forest land को divert किया जाता है non forestry activities के लिए तो वहां पर चाहे rail हो चाहे road construction अगर होता है तो उसके उपर public debate को allow किया है कि जी कम से कम आप यह तो देखो कि अभी जितने भी काम किये गए ना पिछले 10-15 सालों के अंदर forest areas में तो एक official memorandum declare कर दिया जाता है अब कम से कम Parliament में बिल्तो लाने की बात की जा रही है ना Parliament में debate होने का scope रहता है उसके पहले कि public domain में सरकार अपनी जो मंसा है उसको clear कर रही है कि वाकई में हम क्या चाहते हैं एक बड़े scale के उपर तो उससे discussion अच्छा ह तो ये चीज बड़ी है एक तो positive outcome है दूसरा forest laws को आप देखो stringent भी तो बना रही है सरकार कैसे कि जो भी notified forest areas है वहाँ पर अगर कोई भी offense करता है तो उसको non-bailable offense consider किया जा रहा है मतलब bail नहीं मिले गई और penalty भी है और साथ में jail भी है एक साल तक की इसके लावा जो certain forest areas ज जो बहुत ही जादा important है ecologically उनको divert करने का बिलकुल mood नहीं और सरकार नहीं बिलकुल ये कानून में fix कर रखा है इसके अलावा forest को identify करना define करना ये देखो ambiguous नहीं होना चीए clear होना चीए बस थोड़ा सा ये है है कि नहीं तो ये कुछ positivity भी हैं आगे चलता है फिर आगे हम कु U.S. Chief of Naval Operations Admiral Mitchell Gilday ये देखो हमारे Navy Chief Karambir Singh जी के साथ मैं अभी New Delhi में ये image है तो basically इनकी visit आप देख सकते हो इंडो Pacific region में अभी जो activities हो रही है सबसे important तो क्या है चाइना की जो muscle flexing that means अपनी जो aggression दिखाई जा रही है उसको contain करना और एक आपको पताए कि COD members के बीच में हमारे माला बार exercise होती है ही जिसमें India, US, Australia, Japan की navies participate करती है तो ये अपने आप में एक important चीज है important event है इसके अलावाद next news है देखो cabinet committee on economic affairs ने अभी जो subsidy provide की जानी है fertilizers के लिए उसको approval दे दिया है तो इसको क्या बोला जाएगा nutrient based subsidy that means phosphorus, potas, इन fertilizers को promotion देना subsidy देना जिससे की सस्ते में किसानों को ये facilitate हो सके और ये apply कब से कब तक होगी 1 October 2021 से मार्च 31 2022 इसका मतलब क्या हो गया ये जो current ruby season चल रहा है न उसके लिए अच्छा सवाल ये है कि cabinet committee of on economic affairs इसको chair कोन करता है प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी जी जो अभी currently है तो ऐसे मे ये जो decision लिया जा रहा है न जिसको हम बोल रहा है nutrient based subsidy इसमें लगबग 28,655 करोड रुपे की लागत आएगी subsidy देने के अंदर अच्छा इसमें subsidy देने का तरीका क्या रहेगा nitrogen के लिए हर एक kilogram के उपर 18.789 रुपे की subsidy है ऐसे ही phosphorus की है इसी तरीके से potassium की भी fix कर दी और sulfur की nutrient based subsidy से फाइदा क्या होता है माना यह आपका खेत है इस खेत में से एक जमीन आपने उस जमीन क्या मतलब soil का सेंपल लिया laboratory में टेस्टिंग कराई पता बड़ा कि आपके खेत की जमीन आपके खेत की जो मिट्टी है उसमें sulfur content और potass content कम है बाकि बचे वे और content ठीक ठाक है त इसके अंदर dominance किसकी होनी चीए sulfur और potass की इससे क्या होगा कि जो plants की requirement वो पूरी होगी नहीं तो access में आप मन में आए जहां पे urea डालने लग जाओगे तो nitrogen pollution create होने लग जाएगा और दूसरा soil से जो nutrient crop को मिलनी चीए वो नहीं मिल पाएगा ठीक है साथ में P&K fertilizer, phosphorus and potassium fertilizer इनको promote करना रभी सीजन के लिए बताई दिया और subsidized rate पे affordable price पे provide करना जिसे की किसानों को परिशानी ना हो और इसके लिए आप देख सकते हो DAP, diamonium phosphate जो fertilizer आता है वो और NPK that means nitrogen phosphate और nitrogen phosphorus और potassium इनकी भी जो requirement है वो properly देखी जाएगी ठीक है क्या-क्या भाव रहेंगे वो यहाँ पर बताया हुआ है तो आपके लिए जो task है वो रहेगी कि nutrient subsidy scheme ये क्या है पुरा system ठीक है ना अच्छे से देखना है इसको आगे चलते हैं next news is G20 summit में हमारे प्राइम मिनिस्टर नहेंद्र मोदीजी ने अफगानिस्तान के मुद्दे को फिर से highlight किया है कि बोला terrorism के लिए use नहीं होना चाहिए अब देखो G20 countries क्या है आपको पता ही है ये G20 group जो है world की 20 major economies का group है ठीक है ना और अब इसको chair कर रहे है इटली के प्रा जिसको highlight किया गया है नरेंद्र मोदी के द्वारा वो है United National Security Council की जो resolution है जो कि इंडिया की प्रेजिडेंट्शिप के टाइम पर August 2021 में लिया गया था that was 2593 इसमें क्या था कि अफगानिस्तान की जमीन को कैसे भी करके terrorist activities के लिए use नहीं होने देना है वहां के लोगों के लिए जो humanitarian crisis आ रहा है उनको handle करना है ये था इस resolution में तो अफगानिस्तान से संबंदित ये resolution था ठीक है बाकी तो देखो आपको पताईए इंडिया और इंडिया और अफगानिस्तान के लोगों के बीच में हमारे people to people tie कितने अच्छे हैं soft power इंडिया की कितनी ज़्यादा है इंड next news ये है कि गोवा हाई कोट गोवा गोवर्मेंट ने कोटा decision लिया था मतलब reservation देने की बात की थी जो post graduation medical seats है उनमें तो उसको struck down कर दिया गया है किस के दौरा हाई कोट के दौरा हाई कोट कौन सा लगता है गोवा में Bombay हाई कोट तो इसमें बात क्या हुई वो देखते हैं देखो 1980 की एक ruling है सुप्रीम कोट की केस का नाम है डॉक्टर जगदीशन सारन जगदीश सारन और वर्सेज यूनियन ओफ इंडिया केस है इसमें सुप्रीम कोट में एक ही चीज कही थी जब हम top technological expertise की बात करें उसमें भी medicines पे particular focus करें जो कि एक अपने आप में हमारे देश क के लिए human asset के तौर पे consider कर सकते है क्योंकि life saving का काम है जिंदगी बचाने का काम है अगर वहाँ पर आपने जो एक expertise की requirement है और वहाँ पर आपने इन fields को cold shoulder कर दिया that means आपने इनको for granted ले लिया और reservation दे दिया quality से थोड़ा बहुत भी compromise कर दिया तो एक बार तो आप reservation दे दोग वोट पा लोगे पर ultimately नुकसान लोगों को ही होगा क्योंकि डंकी quality की दवाई नहीं बन पाएगी और इसी quotation को द्यान में रखते हुए Bombay High Court में High Court ने PG के अंदर जो reservation quota की बात की गई थी उसको struck down कर दिया है ठीक है तो यह अपने आप में बहुत important verdict है इसलिए इसको हमने दे ने government के एक move को object किया है वो क्या है वो जानते हैं देखो agriculture experts ने प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदीज को एक letter लिखा है और उन्होंने objection rise किया है वो यह कि government ने अभी एक decision लिया है कि जो genetically engineered या फिर genetically edited crops हैं उनको biosafety testing की requirement है या नहीं that means कि जो भी genetically edited मतलब jeans को edit करके नई crops अकर तैयार की जा रही है तो उनके लिए क्या पहले biosafety test कराना चाहिए कि नहीं इसके लिए government ने proposal दिया है states को और UTs को कि आप बताओ ये करना चाहिए कि नहीं तो experts ने इसी चीज़ पर highlight कर दिया कि जी आप इस बारे में technical experts से बात करोगे या सरकारों से बात करोगे सरकारों को क्या पता है कि किस चीज़ का approval देना है टेक्निकलीर किसको नहीं देना है तो ये ही मेर मुद्दा है और साथ में ये भी का है कि communication की कमी रही है ministry of agriculture and farmers welfare ministry of science and technology and earth science और ministry of environment and forest environment forest and climate change के बीच में क्योंकि इन लोगों ने डंग से बात ही नहीं की अगर डंग से बात करते तो ये न proposal है वो ये है कि genetically edited crops जो की SDN 1 और SDN 2 technology basis है SDN का मतलब हो गया site directed nucleus technology जो की genetically editing के अंदर काम आती है याद आ गया बोलार्ड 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 1 बोलार्ड 2 अभी question जो था किस से related था genetic engineering ऐसे question आते है SDN 1 और SDN 2 recently news में था ये क्या है किस से associated है तो सीधा answer हो जाएगा genetic edited crops related सीधा answer ऐसे बनता है ऐसे question आते है ठीक है तो SDN 1 और SDN 2 technology basis पे जो भी genetically edited crops है उनके लिए य department of biotechnology ने तो सवाल यह है कि यह proposal तो जाना किसके पास यह था genetic engineering appraisal committee जो की ministry of environment forest climate change के अंदर अंडर में काम करती है आप सरकारों से क्या पूछ रहे हो expert से पूछो ना यह है main controversy तो एक तो यह जो G.E.A.C. है na genetical engineering appraisal committee इसके बारे में आप अच्छे से पढ़ोगे ओके बहुत important है आगे चलते हैं economy page पर जो news थी important वो हमने देखी ली थी है ना ज्यादा कुछ देखनी के और जरूरत है नहीं इसके अलाबा अगर देखें वर्ल्ड पेस पर वर्ल्ड पेस पर देखो चाइना में भी floods आये हैं और mainly जो flood आई है वो river yellow पे ठीक है ना तो चाइना में important rivers के बारे में एक बार आप नजर डालने ना एटलस जरूर देख लेना ठीक है वैसे में last में चलो मैं दिखा देता हूं आपको yellow मतलब चाइना में कौन-कौन से river समें ली उनके बारे में बाकी इतना कुछ important नहीं है जिसके बारे में हमें detail देखना हो sports space पर अगर देखा जाए तो माइकल जॉर्डन माइकल जॉर्डन प्लेयर है ना बास्केटबॉल प्लेयर है तो उनका ये कहना है कि vaccination से सम्दित जो National Basketball Association of USA NBA ठीक है ना तो वो कोई गलत चीज नहीं है सही है आराम से vaccination करवाना जरूरी है ठीक है ना तो NBA जो है वो किस से associated है कौन से sports से associated है ये question आ सकत है इसके अलावा fast and courageous आप यहां पर देख सकते हो कि National Capital में 400 मीटर की रनिंग की वो वही थी competition जिसमें दिलिप गावित वो अंडर 20 फाइनल्स में पहुंच गये हैं और लगबग 49.89 सेकंड में इन्होंने complete कर लिए 400 मीटर ये अपने आप में बहुत ही जबरदस्त achievement आप कह स रखते हो ही मादास यहां पर आप देखो ही मादास यह कोविड पॉजटिव मिली हैं अब यह ट्रेनिंग पर पहुंच चुकी अभी फिलाल तो आप मुझे एक बार एक काम करो कमेंट बॉक्स में बताओ कि ही मादास किस सा सोसेयटेड हैं कौन से गेम में यह फोकस रखती हैं इसके अलावा बाकी तो आई पील से रेलेटेड ही है अभी मैच स्टार्ट होगा तब पता पड़ेगा क्या है क्या नहीं है तो देखो जो भी इंपोर्टन यूज थी उनको डीटेल में हमने देख लिया है थैंक यू बारे मच फॉर चिंग दिस वीडियो